ऐसा हो सकता है कि नहीं सर कि बातचीत करके गए होंगे, कहीं उनकी टारगेट होगी कि हाँ कोई घटना घटवा दिया जाए, ऐसा भी हो सकता है।
हो सकता है सर, इसको इसको अनहोनी नहीं कहा जा सकता है।
हत्या हुई है, गोली मारकर अपराधियों द्वारा हत्या की गई है, उनका पुत्र का, उनके पुत्री का हाल क्या होगा? सिपाही जो डेथ किए हैं उनके परिवार वालों का आज हाल क्या होगा? मैं यादव थोड़ा इधर उधर करते हैं थाना पे, इससे मामला सामने आ रहा है सर।
हाँ, ये बात सही है।
जी।
जो परमात्मा चौकीदार जो हैं इस थाने में, उनके इशारे पर जो है थाना अध्यक्ष जो है राजेश कुमार नहीं है, थाने अध्यक्ष जो है परमात्मा चौकीदार है।
जी। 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 अपना क्या
लेकिन हमारे थाना अध्यक्ष महोदय के द्वारा या किसी स्टाफ वहाँ गए थे, उनके माध्यम से हम लोग को कोई सूचना नहीं मिला है।
जी। आज चौकीदार महोदय पर और थाना अध्यक्ष पर तुरंत कार्रवाई करे, बाद में एफआईआर दर्ज करे, पहले इन दोनों पर कार्रवाई करे और हत्या के मुकदमे इन दोनों पर दर्ज करे। इस वक्त की बड़ी खबर जो आपके सामने निकल के आ रही थी कि जब देर रात जो घटना घटा हुआ है ठीक उसी थाने के सामने मौजूद है, सिसवन थाना है और यहीं पे स्थापित जो सिपाही थे उनकी अपराधियों द्वारा गोली मारकर हत्या कर दिया गया है। काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि सिपाही की जब हत्या हो जा रही है तो आम जनता का हाल क्या होगा, यह बहुत ही बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है। सबसे पहले हम चलेंगे थाने के अंदर की जो पूरी घटना है, घटना के बारे में क्या कुछ थाने वालों के जो जानकारी मिली हुई है, जो पूरी घटना है, क्या छापेमारी, क्या चीज़ का छापेमारी करने गए थे लोग, क्या अपराधी के पकड़ने या शराब की खोज में पुलिस गई थी, क्या कुछ मामला है। जो प्रशासन है, मेरे साथ जो लोग मौजूद हैं उनसे हम जानकारी लेंगे। देख सकते हैं सिसवन थाना है, यहाँ की स्थिति भी देख लीजिए कि हाँ सिसवन थाना क्या वाकई में थाना की स्थिति ऐसी रहना चाहिए, लेकिन क्या कुछ स्थिति है पहले ये भी देख लीजिए। और जो यहाँ पे अधिकारी हैं उनसे हम जानकारी लेंगे कि जो घटना है सर, क्या सूचना मिली हुआ है सर, क्या सूचना मिला है सर घटना के बारे में?
हम लोग को सर घटना के बारे में कोई जानकारी नहीं मिला है। सुबह जब हम लोग उठ कर के आए हैं तो आम पब्लिक के माध्यम से कहीं सिवान से फ़ोन आया कि यहाँ वाल्मीकि नाम का कोई सिपाही है, उसको लग गया है गोली, वो शायद सदर हॉस्पिटल में मर गए हैं।
जी। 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 मर सर ग्यासपुर जो घटना घटा कितना दूर है थाना से महज?
लेकिन यहाँ से करीब एबव होगा सात आठ किलोमीटर, यही है सर।
जी। क्या जानकारी, मतलब कुछ जानकारी नहीं मिला किस छापेमारी में गए थे?
हम लोग को थाना के पूरे परिवार को किसी तरह का कोई सूचना नहीं की मिला है। आम पब्लिक के द्वारा मिला है, लेकिन हमारे थाना अध्यक्ष महोदय के द्वारा या किसी स्टाफ वहाँ गए थे, उनके माध्यम से हम लोग को कोई सूचना नहीं मिला है।
जी। आज साथ में छापेमारी करने थाना अध्यक्ष गए थे या कोई एसआई गया था सर?
साथ में केवल थाना अध्यक्ष गए थे, एक परमात्मा चौकीदार गए था और एक हवलदार था और दो सिपाही था।
और और गार्ड के जी।
यही लेकर के थाना अध्यक्ष वहाँ छापेमारी करने के लिए गए थे।
आप लोगों के साथ कोई सूचना ऐसा नहीं दिया गया?
मेरे सूचना थाना पर किसी को स्टाफ को नहीं मिला।
देखिए, बहुत ही बड़ी लापरवाही जो यहाँ के थाना अध्यक्ष महोदय हैं या जो भी सम्मिलित गिरफ्तारी के लिए छापेमारी करने गए थे, बड़ी बहुत ही बड़ी लापरवाही सामने आई है। एक सिपाही की हत्या हो जाती है, आखिर उसका परिवार का पालन पोषण अब कौन करेगा? क्या थाना अध्यक्ष महोदय करेंगे? उनके साथ अगर घटना होता तो क्या उनके परिवार का पालन पोषण कौन करता है? बहुत ही बड़ा सवाल खड़ा होता है कि जब घटना घट गया लेकिन थाना के किसी भी स्टाफ को इस बात की जानकारी नहीं है, जबकि थाना के थाना से महज पाँच से छः किलोमीटर दूरी पर घटना घटी हुई है और सिपाही की हत्या हो गई है। कितना बड़ा दुर्भाग्य है सिवान के लिए कि एक सिपाही की हत्या सिवान के सिसवन थाना क्षेत्र में अपराधियों द्वारा गोली मारकर कर दिया गया है। और लोग मेरे साथ मौजूद हैं। सर, क्या कुछ घटना को जानकारी आप लोगों को मिला है? सर कुछ जानकारी नहीं मिला है।
नहीं, हमको जानकारी नहीं है।
क्या कुछ सर जानकारी मिला हुआ है?
अभी तक के हम लोगों को कोई जानकारी नहीं हुआ है। थाना अध्यक्ष के द्वारा आम पब्लिक के द्वारा मालूम ये बात हुआ है और पुलिस लाइन के द्वारा जो है मालूम हुआ है, लेकिन थाना अध्यक्ष के द्वारा अभी तक के जो है थाना का किसी स्टाफ को ये जानकारी कोई जानकारी नहीं दिया गया है।
जी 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 कोई फोन वगैरह नहीं किया गया?
तो पब्लिक के फोन किया तो हम लोग को पता चला है।
अच्छा, पब्लिक फोन किया आप लोगों को?
आम पब्लिक फ़ोन किया है, तब
जी, किस छापेमारी कब करने गए थे या कब थाना वाना से निकले, सब बता सकते हैं कुछ?
पब्लिक से
ये पता भी हम लोगों को नहीं है, लेकिन लमसम एक डेढ़ बजे के लमसम में थाना अध्यक्ष के द्वारा जो है सिपाही को लेकर के और चौकीदार परमात्मा के साथ गए थे।
जी जी सर, ये सामने आ रहा है कि जो चौकीदार है परमात्मा यादव थोड़ा इधर उधर करते हैं थाना पे, इससे मामला सामने आ रहा है सर।
हाँ, ये बात सही है।
जी
जो परमात्मा चौकीदार जो हैं इस थाने में, उनके इशारे पर जो है थाना अध्यक्ष जो है राजेश कुमार नहीं है, थाने अध्यक्ष जो है परमात्मा चौकीदार है।
जी। जी जी परमात्मा क्या जी
वे जहाँ कहते हैं वहीं जो है रेड छापामारी होता है, जिसको पकड़ने के लिए है उसको पकड़ा जाता है।
जी देखिए सिसवन थाना है, यहाँ पे देखिए थाना का कोई मालिक होता है तो थाना अध्यक्ष होते हैं, लेकिन सिसवन थाना का मालिक कौन है तो चौकीदार जो है परमात्मा जी, वह थाना अध्यक्ष हैं। इसमें सिवान के पुलिस अधीक्षक तेज तरार हैं शैलेश कुमार सिन्हा जी। मेरी अपील होगी सबसे पहले चौकीदार साहब जो है उन पे एफआईआर दर्ज करना चाहिए, हत्या का मुकदमा उन पे दर्ज करना चाहिए, क्योंकि उनके चलते उस जवान की हत्या हुई है, गोली मारकर अपराधियों द्वारा हत्या की गई है। उनका पुत्र का, उनके पुत्री का हाल क्या होगा, सिपाही जो डेथ किए हैं उनके परिवार वालों का आज हाल क्या होगा, आप देखेंगे तो आपके आंख से सबके आंसू आ जाएंगे। लेकिन मेरी अपील होगी फिर से सिवान के पुलिस अधीक्षक महोदय से कि सबसे पहले चौकीदार महोदय पर और थाना अध्यक्ष पर तुरंत कार्रवाई करें, बाद में एफआईआर दर्ज करें, पहले इन दोनों पर कार्रवाई करें और हत्या के मुकदमा इन दोनों पर दर्ज करें, मेरी भी अपील होगी। और लोग मेरे साथ मौजूद है। सर, क्या कुछ जानकारी मिली है बताइएगा लो सर, क्या कुछ जानकारी मिली है, क्या कुछ जानकारी मिली है बताइए?
बोलिए सर, रहना है बोलिए, नहीं रहना है तो कहीं नौकरी करना है।
क्या कुछ कोई जानकारी नहीं मिला घटना के बारे में अभी तक?
बोलिए पब्लिक किया, शुरुआत किया पब्लिक।
भारत को देखिए ना,
किसके माध्यम से जानकारी मिला? कुछ
हम लोग को न्यूज़ के माध्यम से।
भारत को देख रहे हैं।
न्यूज के माध्यम से। देखिए थाना से महज कुछ दूरी पर घटना हुआ है, लेकिन पुलिस को जानकारी नहीं मिली। जो यहाँ पे एसआई हैं लोग, सिपाही हैं लोग, कई तरह के यहाँ पे जो पदस्थापित अधिकारी हैं, किसी को जानकारी नहीं मिला है। न्यूज़ के माध्यम से जानकारी मिला है, आसपास के लोगों द्वारा बताया गया तब जानकारी मिला गया है। बड़ी लापरवाही जो है थाना अध्यक्ष और जो यहाँ के चौकीदार है परमात्मा जी, उनके कारण ये घटना घटी हुई है। फिर से दिखा दें कि ये सिसवन थाना है जहाँ पे रात पे जो बहुत दर्दनाक घटना हुआ है, काफी दुर्भाग्यपूर्ण है आज सिवान, पूरा लोग आज गमगीन है कि हाँ जब सिपाहियों के साथ यह हो सकता है तो आम जनता के साथ क्या होता होगा, ये बहुत ही बड़ा सवाल खड़ा होता है। और जो घटना घटी हुई है सिसवन थाना अध्यक्ष और चौकीदार जो परमात्मा जी है उनके लापरवाही से यह बड़ी घटना घटी हुई है। इस पर फिर से अपील होगी सिवान के तेज तरार पुलिस अधीक्षक महोदय से, डीआईजी साहब से मेरी हाथ जोड़ के अपील होगी इस घटना को उच्चतर जांच किया जाए और थाना अध्यक्ष महोदय का वो फोन ट्रेस किया जाए, चौकीदार जो महोदय उनका भी फोन ट्रेस किया जाए कि शायद वही अपराधी से बातचीत कर कर गए होंगे और सिपाही की हत्या करवा दिए होंगे। यह भी सवाल खड़ा होता है, ऐसा हो सकता है कि नहीं सर कि बातचीत करके गए होंगे, कहीं उनकी टारगेट होगी कि हाँ कोई घटना घटवा दिया जाए, ऐसा भी हो सकता है
हो सकता है सर, इसको, इसको अनहोनी नहीं कहा जा सकता है सर, जांच के विषय है सर।
सर। जांच का विषय बनता है कि नहीं सर?
बनता है?
बिल्कुल जांच के विषय है।
क्योंकि लापरवाही सर साफ दिख रही है कि जब आप लोगों को जानकारी नहीं है, इतनी बड़ी घटना घट गई, हत्या हो गया और आप लोग को जानकारी नहीं है सर।
हम्म। नहीं है सर जानकारी हम लोग का।
जी देखिए, सभी का एक ही साफ तौर पे कहना है कि लापरवाही के चलते ये घटना घटी हुई है, शायद लापरवाही नहीं होता तो शायद उनकी जान नहीं जाती। और इस घटना के बाद देख रहे हैं कि क्या कुछ हो रहा है, यह तो आने वाला समय बताएगा। फिर से एक बार तस्वीरें दिखा दे कि थाना कैंपस है, सिसवन थाना है और यहाँ के जो सिपाही हैं वाल्मीकि यादव, जो पटना जिले के साथ रहने वाले हैं, उनकी कल देर रात ग्यासपुर बगल में है, पाँच से सात किलोमीटर दूर है ग्यासपुर, वहाँ पर शायद छापेमारी करने गए थे या क्या कुछ करने गए थे किसी को जानकारी नहीं है। और थाना अध्यक्ष महोदय भी यहाँ पे है नहीं, वहाँ सिवान सदर अस्पताल में और यहाँ पे गए ग्यासपुर में। उसके बाद से अपराधियों द्वारा दे दनादन गोली चलाया गया, जिसमें वाल्मीकि यादव जो सिपाही थी उनकी मौत हो गई है। वहीं गांव की गोली व्यक्ति को भी गोली लगा है। फिलहाल इस घटना के बाद सिवान पुलिस अधीक्षक लगातार मामले की जांच पड़ताल में जुटे हुए हैं। लेकिन मेरी फिर से अपील होगी कि सबसे पहले जो सिसवन थाना के थाना अध्यक्ष है और जो चौकीदार महोदय हैं परमात्मा यादव, उन पर तुरंत कार्रवाई करें और हत्या के मुकदमे इस दोनों पर दर्ज करें।